Gear box पर Nameplate लिखी रहती है, उन सब का डिटेल में क्या मतलब है, हर एक वर्ड का मतलब बताएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहिए अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical Shadab sir में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये Nameplate मैंने ये ली है helical gear box की। Helical gear box आए थे जिसका मैं फोटो भी दिखा देता हूं। इस पे जो कुछ भी लिखा है एच वन या फिर आगे जितना भी कुछ लिखा है सबका मतलब बताएंगे। देखिए एच का भी एक अपना मतलब है, वन का भी मतलब है, आगे 140 लिखा है उसका भी मतलब है। छोटा सा फिगर बनाता हूं, आसानी से समझ में आएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एच वन जो लिखा है इसका क्या मतलब है। एच का मतलब है हेलिकल, कि ये gear box हेलिकल है। यहां पर बी भी लिखा हुआ मिल सकता है। एक कैटलॉग दिखाता हूं, ये देख सकते हैं मेरे पास एक कैटलॉग है प्रीमियम ट्रांसमिशन gear box की। इसके अंदर दिखाता हूं आपको कि इसके अंदर ऑलरेडी लिखा मिलेगा। तो सबसे पहले देख सकते हैं इसमें लिखा है bevel helical gear box, यानी कि इसमें bevel gear भी आते हैं और हेलिकल भी आते हैं। बेवल कौन से हैं? जिसकी शाफ्ट 90 डिग्री पर होती है, यानी कि एक साइड में इधर होगी और दूसरी साइड में ऐसे निकली होगी, यानी कि bevel gear चलता हुआ होगा। स्क्रीन पर भी आप ये गियर देख सकते हैं। इस तरह का एक गियर जरूर होगा तो वो होगा bevel gear. वहां पर आपको एच ना लिख के बी लिखा हुआ मिलेगा, और जिसमें एच लिखा हुआ मिलेगा यानी कि वो helical gear box होगा, उसमें कोई bevel gear नहीं होगा, यानी कि एक तरफ से शाफ्ट होगी और दूसरी साइड से निकली होगी, 180 डिग्री पर काम करता होगा। तो इसमें मेरे एच की जगह बी भी लिखा हुआ मिल सकता है। अगर बी है कहीं पर तो वो bevel gear है, और जहां पर एच है वो helical gear है। अब वन का क्या मतलब है? वन का मतलब है कि इसमें जो पार्टीशन होंगे गियर के और इसके सेंटर से सेंटर तक की जो दूरी होगी वो हमारी वन साइड ही होगी, यानी कि इसमें दो गियर पार्ट चल रहे होंगे, तीन नहीं होंगे। सपोज इसमें एक ऐसे बढ़ जाता है यहां पर, इसको अगर मैं आगे बढ़ा लूंगा, एक गियर और बढ़ गया यहां पर, तो ये क्या हो जाएगा, एच टू की सीरीज हो गई। ये हमारी एच टू की सीरीज हो गई। एच थ्री की बनानी हो एक और बढ़ा दो यहां पर, ये हमारी एच थ्री की सीरीज हो गई। और ये सिर्फ सिंगल, ये दोनों हमारी एच वन की सीरीज हो जाती है। यानी कि अगर ये चार गियर्स हो गए तो एच थ्री हो गई, पांच हो गए तो एच फोर हो गई, एच फोर ही तक ही आते हैं, इससे ज्यादा आते भी नहीं है। हेलिकल की मैं बात कर रहा हूं, जो हमारा प्रीमियम कंपनी के उसमें एच फोर तक ही आते हैं। अब इसकी मैं बात कर लूं, यानी कि अगर मेरे कितने तीन है यहां पर तो एच टू का हो गया, एच टू की सीरीज हो गई। ये इसका एच टू एच वन, इसका ये मतलब है। अब एक फोटो मैं दिखाता हूं कि ये जो आगे 140 लिखा है, एच वन के आगे 140 लिखा है, ये कहां से कहां तक है, यानी कि शाफ्ट के सेंटर से और दूसरे जो गियर है उसके सेंटर तक के जो बीच की दूरी हो गई वो हमारी 140 आ जाएगी। इसका सिंपल सा ये मतलब है। एक इसके मॉडल में कभी-कभी लिखा मिल जाता है हमें, जैसे यहां पर मेरा लिखा है एच वन का gear box है तो एच वन एस मिल जाता है, या फिर एच वन एस एफ भी मिल सकता है, ठीक है। ये मॉडल भी आते हैं। इनका क्या मतलब है, इनका देखिए जो gear box की हमारी बॉडी होती है, शाफ्ट जहां पर लगी होती है वहां पर एक फ्लेंज होता है। फ्लेंज की माउंटिंग से मतलब है कि ये फिक्स है या इसको असेंबल डीअसेंबल किया जा सकता है। तो एक अंदर का भी फ्लेंज होता है जिसका डिजाइनिंग एस या एस एफ, यानी कि एस का मतलब शाफ्ट हो गया, एफ का मतलब फ्लेंज से हो गया। शाफ्ट का भी होलो या सॉलिड पूरी तरह आती है, यानी कि ये सॉलिड में है, ये डिनोट कर दिया जाता है। अब आगे इसके रेशो की बात कर लेते हैं। जैसे रेशो इसमें लिखा है 5.06 और 1 का। देखिए 0.06 को आप छोड़ भी सकते हैं, मन के लिए मैं बता रहा हूं सिर्फ, क्योंकि ऐसा ना हो कि कंफ्यूजन हो जाए। तो पांच एक का ये गियर रेशो है, सिंपल सा है, यानी कि अगर मोटर की साइड के पांच चक्कर चलेंगे, पांच बार घूमेगा, तो gear box से आगे जो हमारी आउटपुट होगी वो एक बार होगी, एक बार राउंड लेगा। इसका ये मतलब है कि पांच एक का रेशो है। आगे इसमें लिखा है, जैसे इसका ऑयल की अगर मैं बात कर लेता हूं तो 320 नंबर का ऑयल इसमें फिल होता है। इसके पहले लिखा है यूजी, इसका सिंपल सा ये मतलब है कि अल्ट्रा ग्रेड या अपर ग्रेड, यानी कि कोई अच्छा ग्रेड का ऑयल हमें ले लेना है। आगे इसका वेट भी लिखा है 150 किलो है और इसमें लीटर क्वांटिटी भी लिखी है, यानी कि इसमें 6 litre oil minimum fix fill करना ही करना है। अब इसका एक बार गियर रेशियो निकाल कर देखते हैं। जैसे ये gear box पे लिखा है 1508, यानी कि 1500 आरपीएम की मोटर इस पर लगेगी। अब 1500 आरपीएम की मोटर लगने के बाद ये आउटपुट कितना निकालेगा, सिंपल सा वो भी जान लेते हैं। तो gear box पर जो आरपीएम लिखे हैं, ये हमारी मोटर लगेगी उतने आरपीएम की, ये भी याद रखना है, ये 1500 दिए हैं, ठीक है। अब गियर रेशो इसमें कितना है, गियर रेशो को मैं जी से रिनोट कर देता हूं, 5.06 दिया है तो, लेकिन आप सिंपल सा पांच एक ले लेना है। यहां पर क्या करेंगे, फॉर्मूला सिर्फ ये लगा देंगे N one upon N two is equal to G, ये सिंपल से फॉर्मूले में रखेंगे और निकाल लेंगे। अगर मैं एन वन की बात करूं तो ये मेरे एन वन होंगे 1500 आरपीएम, एन टू निकालना है और जी का मान कितना है पांच बटे एक, यानी कि फाइव अपॉन वन भी इसको लिख सकते हैं। तो सिंपल सा इसको सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, ये एन टू इधर आ जाएगा, ये इसकी डिवाइड में आ जाएगा, तो एन टू बराबर कितना हो गया पंद्रह सौ बटे पांच, यानी कि पांच तिया पंद्रह, ये तीन सौ आरपीएम आउटपुट निकालेगा gear box. लेकिन अगर इसको हमें रिड्यूस करना है, कम आरपीएम लेने हैं, तो इस पर वीएफडी लगाएंगे, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव, इससे हम इसके आरपीएम कम भी कर सकते हैं। अगर इन gear box में लीकेजिंग की प्रॉब्लम है तो बेटर आप ऑयल सील यूज कीजिए। एसकेएफ है, एसओजी कंपनी की आती है, अच्छे टेम्परेचर पर आती है, वो यूज कीजिए।
उससे लीकेज की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Gear box का कोई गियर खराब हो जाता है या फिर बेरिंग खराब हो जाता है, यानी कि हमें चेंज करना है तो ऑयल सील जरूर चेंज करेंगे, क्योंकि ऑयल सील एक बार खोलने के बाद दोबारा उसको यूज नहीं करना, वो लीकेज हो सकती है। और एक चीज बता दें कि जो उसमें ऑयल है, अगर हमारा 110 डिग्री टेम्परेचर तक यूज हो रहा है, यानी कि ऑयल का टेम्परेचर 110 डिग्री तक चला जाता है, तो उसको 6 महीने में जरूर चेंज करें, इससे उसकी लाइफ gear box की ज्यादा बेटर मिलेगी। तो ये थी कुछ बेसिक सी जानकारी gear box से रिलेटेड और gear box पर जो Name Plate है उसके बारे में। अगर जानकारी थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। वीडियो में नेक्स्ट टाइम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए।